हाई फ्रेंड्स आज मैं रदरोगों के केसेस में इस्तमाल किया जाने वाले एक इंजेक्षन का रिव्यू करने जा रहा हूँ हाई फेल्वर के केसेस में और गिरे हुए बलड प्रेसर को उपर उठाने के लिए इस इंजेक्षन के उप्योग करने की एडवाइस की जाती है डोबुजेन पी एफ वी टू फिप्टी मिलिग्राम इंजेक्षन ब्रांड नेम से यह मार्केट में उपलब्द होता है श्री गनेस फार्मासुटिकल से लिमिटेड के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है कीमत की अगर बात करें तो 5 ml का एक एंपुल मार्केट में 250 रूपीज का उपलब्द होता है फ्रेंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसका क्या एक्स्पिरियंस रहा है कमेंट सेक्षन पर लिख कर मुझे जरूर बताएं आए फ्रेंड वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन या इसके कॉंटेंट के बारे में तो फ्रेंड इसमें डोबुटामाइन टूफिप्टी मिलीग्राम की मात्रा में उबलाब्द होता है अब देखते हैं फ्रेंड इस मेडिसीन या इस इंजेक्शन से जुड़े कुछ अन्य बैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में तो फ्रेंड्स डोटा माइन 250 मिलिग्राम इंजेक्शन जिसे नियोन लेबरेटरीज लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है डोबु टाम 250 mg इंजेक्शन जिसे युनाइट बायो टेक प्राइवेट लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है डोबू सेफ 250 Mg इंजेक्शन जिसे VHB Life Sciences लिमिटेड के दोर बनाया जाता है डोबूरान 250 Mg इंजेक्शन जिसे VHB Life Sciences Limited के दोर बनाया जाता है और डोबियर लाइफो 250 Mg इंजेक्शन जिसे चंद्रभगत Pharma Private Limited के दोर बनाया जाता है Friends Market में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब्ध कुछ यह ऐसे डिफरेंट ब्रांड्स होते हैं जिन्हें आप इस मेडिसिन के ना मिलने के इस्तिती पर भी पर्चेस कर सकते हैं अपना काम चला सकते हैं आपको इफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का जो साल्ट या मॉलिक्यूल होता है वैं सेम होता है अब देखते हैं Friends इस मेडिसिन के कुछ प्रमुख इस्तिमाल के बारे में तो Friends इस इस इंजेक्शन का प्रमुख इस्तिमाल हार्ट के फेल्वर होने में किरे हुए रक्तचाप को उपर उठाने के लिए किया जाता है यानि इस मेडिसिन को लो बीपी के केस में दिया जाता है अब Friends हार्ट फेल्वर और हार्ट अटेक जनरली एक ही समझा जाता है परन्तु दोनों चीजें अलग अलग है इन दोनों में क्या डिफ्रेंस होता है हार्ट फेल क्या कहलाता है और हार्ट स्ट्रोक क्या कहलाता है इसे आप मेरे चैनल पर वीडियो सर्च आउट करके चेक कर सकते हैं अब देखते हैं Friends इस इंजेक्शन के कुछ साइड इफेक्ट के बारे में तो Friends Blood pressure का बढ़ जाना और नीद आने में कठिनाई का होना इसके कुछ कामा साइड इफेक्ट के रूप में देखे गए हैं अब देखते है Friends इस इंजेक्शन को इस्तिमाल कैसे करना चाहिए तो Friends आपका जो डक्टर है आपका जो प्रिस्क्राइबर है वह आपको इस मेडिसिन को देगा एड्मिनिस्टर करेगा आपको सेल्फ मेडिकेसर नहीं करना है यह मेडिसिन जनली आईसु के अंदर इस्तिमाल होती है बहुत ही घातक गिस्म के मेडिसिन होती है और अत्यन्त यूज में आने के बाद आपको इस्तमाल करने के ड्वाइस की जाती है आता है बहतर होगा कि आप सेल्फ एड्मिनिस्टर ना करें इसे ड्रिप के साथ मिक्स करके दिया जाता है इसके अलग-अलग रेजिमेन होते हैं इसलिए कार्डियोलाजिस्ट डाक्टर को ही रहने दे आप कार्डियोलाजिस्ट ना बने या आप विसे सग्गे ना बने आप स्वयम चेकित सन्ना करें डाक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब करने पर ही आप इस मेडिसिन को इस्तमाल करें अब देखते हैं friends है medicine काम किस तरह करता है तो यह injection एक sympathetic agonist होता है और जो heart के response होता है उसकी activity जो होती है उसके receptors की activity को बढ़ाता है जिस कारण यह medicine work करती है heart के जो pump करने की activity होती है उसे efficient बनाता है उसे strength पहुँचाता है उसे ताकत प्रदान करता है और जो pumping capacity होती है उसको बढ़ाता है जिसके कारण heart जो failure हो रहा होता है उससे बच जाता है और आप एक अच्छी इस्थिती में पहुच जाते हैं आपका blood pressure गिर रहा होता है चुकि heart अच्छी तरह से pump नहीं करता है और उस condition पर यह medicine आपकी गिरे हुए blood pressure को उपर उठाती है बलड को अच्छी तरह से flow करती है आपके body के अंदर और आप धीरे धीरे स्वस्त हो जाते है अब देखते है friends इस medicine से जोड़ी कुछ अन्य बात चाहिए आपके खोन में sodium और potassium के level के निगरानी करने के लिए आपका जो doctor होता है वह इस medicine देने के दौरान नीमित रूप से इसका blood test करा सकता है या आवसक होता है इसके लिए आपको आनकानी नहीं करना चाहिए अगर आप गर्व होती है या pregnancy के planning कर रहे हैं या इस्तान पा ऐसा होता नहीं है क्योंकि यह self administration के medicine नहीं है hospital में आपको admit करने के बाद ही medicine का dose दिया जाता है कोई dose अगर nurse या किसी भी healthcare professional के द्वारा मिस हो गया है तो यह ही decide करेगा कि आगे आपको क्या करना है आपको किसी प्रकार का excel नहीं क्या हो सकता नहीं है अब देखते हैं friends इसके कुछ safety features के बारे में तो friends alcohol के साथ इस medicine को इस्तिमाल जनरली नहीं करना चाहिए क्योंकि किसी प्रकार के interaction हो सकते हैं अब ही तक इसमें कौन से interaction होते हैं इसकी जानकारी उपलब्द नहीं है गर्भा और इस्तनपार्ण के बाते मैंने आपको पहले ही बता चुके हूँ अब मैं driving mode की बात करता हूँ कि अगर आप इस medicine को लेते हैं और बहतर में शूज करते हैं ठीक होते हैं तो भी आपको self driving करके बहार नहीं चलाना चाहिए क्योंकि यह किसी प्रकार के complications को पैदा कर सकता है kidney और liver log से जुड़ी किसी समस्या का सामना अगर आप कर रहे हैं तो आप डाक्टर से उचित परमर्स करें इसके पस्चाथी medicine का सेवन करें तो फ्रेंड्स यह था एक छोटा से review medicine की उपर मेरे दोरा दिया गया सारा विबरन केवल आपकी जानकारी के लिए है किसी भी दवा का सेवन करने से पहले आपको अपने डाक्टर से उचित परमर्स करना च चाहिए इसके पस्चाथी medicine का सेवन करना चाहिए सिर्फ वीडियो के अधार पर medicine का सेवन करना हानिकारक हो सकता है आपको इन सारी चीजों से बचना चाहिए इस वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही है किसी अन्य अच्छे interesting topic के साथ आप से फिर मुलाकात करता हूं तब तक लिए गुडबाई आपका दिन सुभ हो जाए हिंद।